कहानी की शुरुआत में ही हम रमानाथ राय नाम के एक बहुत बड़े पॉलिटिशियन के बेटी भारती राय को देखते हैं, जो कि अपने फादर के ही एक राइवल पार्टी के लीडर भास्कर सन्याल को पसंद करती थी और भास्कर के साथ मिलकर भारती काम करती थी। इसके बाद देखा जाता है कि एक दिन भास्कर और भारती दोनों एक दूसरे के बहुत करीब आते हैं और भास्कर इस बात को एक्सेप्ट नहीं कर पा रहे थे और इसीलिए वो भारती को एक लेटर लिख के इन सब कुछ की ज़िम्मेदारी अपने सर लेके यहाँ से चुपचाप चले जाते हैं। और इसके बाद हम देखते हैं कि भारती का एक बेटा होता है, लेकिन भारती का बड़ा भाई ब्रिज गोपाल उसके इस बेटे को उनके पास रखने के लिए मना करते हैं और फिर वो उसे एक मंदिर में छोड़कर आते हैं। इसके बाद ये देखा जाता है कि राष्ट्रवादी पार्टी नाम के एक बड़े पॉलिटिकल पार्टी के लीडर भानु प्रताप की छोटे भाई चंद्र प्रताप के साथ भारती की शादी हो जाती है और इसके बाद कहानी तीस साल आगे जाती है। और फिर ये देखा जाता है कि चंद्र प्रताप और भारती के दो बेटे थे, पृथ्वी प्रताप और समर प्रताप। पृथ्वी प्रताप अपने ताया जी और अपने पिता के साथ मिलकर पॉलिटिकल पार्टी चलाता था और दूसरी तरफ़ समर यूएस में पढ़ाई कर रहा था। और दूसरी तरफ़ हम सूरज नाम के एक लोकल लीडर को देखते हैं। वो कोई और नहीं बल्कि भारती और भास्कर का ही बेटा था और उसे जब ब्रिज गोपाल ने एक मंदिर में छोड़ा था तभी चंद्र प्रताप के घर के पुराने ड्राइवर रामचरित्र और उनकी पत्नी को सूरज मिला था और उसके बाद से वो दोनों ही सूरज को पाल पोस कर इतना बड़ा किया है और सूरज को अपनी असलियत नहीं पता थी। और ये देखा जाता है कि लोकल सारे लोग सूरज को बहुत मानते थे और उन लोगों ने ही सूरज को अपना नया लीडर बनाया था। इसके बाद ये देखा जाता है कि एक दिन भानु प्रताप को स्ट्रोक होता है और, और वो पैरालाइज्ड हो जाते हैं और वो अब पार्टी को संभालने की हालत में नहीं थे, इसीलिए भानु प्रताप अपनी पार्टी की सारी ज़िम्मेदारी छोटे भाई चंद्र प्रताप को देते हैं, जो देखकर भानु प्रताप के एक लौते बेटे वीरेंद्र प्रताप को बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता है। और इसके बाद देखा जाता है कि चंद्र प्रताप अपने तरीके से पार्टी को संभालते हैं और चंद्र प्रताप के बेटे पृथ्वी प्रताप भी अपने पिता के लीडर होने का भरपूर फ़ायदा उठाता है। दूसरी तरफ़ वीरेंद्र प्रताप की कोई भी बात नहीं सुनी जा रही थी और इसके वजह से वीरेंद्र और पृथ्वी के बीच दुश्मनी शुरू होती है। फिर इलेक्शन के नॉमिनेशन के वक्त पृथ्वी सूरज कुमार के नॉमिनेशन को रिजेक्ट कर देता है, लेकिन सूरज को लोकल लोगों ने ही चुना था और ये सब कुछ देखकर वीरेंद्र सूरज का साथ देता है और उसे अपने अधिकार के मुताबिक नॉमिनेशन को एक्सेप्ट करता है। इसके बाद ये देखा जाता है कि समर भी घर वापस आता है और वो अपने परिवार से मिलकर बहुत खुश था। और समर के बचपन की दोस्त थी इंदु, जो कि समर से बहुत प्यार करती है। और समर के वापस आने के बाद इंदु समर को अपने दिल की बात बताती।
समर की यूएस में एक गर्लफ्रेंड थी सारा, जिससे कि वो बहुत प्यार करता है, इसीलिए समर इंदु की फीलिंग्स को रिसिप्रोकेट नहीं कर पाता है। दूसरी तरफ ये देखा जाता है कि वीरेंद्र और सूरज को ये समझ में आ रहा था कि जब तक चंद्र प्रताप है तब तक वीरेंद्र को पूरे तरीके से इस पार्टी की लीडरशिप नहीं मिल सकती है और चंद्र प्रताप ही चीफ मिनिस्टर के लिए इस पार्टी से कैंडिडेट बनने वाले हैं, जो कि वीरेंद्र को बिल्कुल भी बर्दाश्त नहीं था। और इसीलिए सूरज और वीरेंद्र मिलकर चंद्र प्रताप को अपने रास्ते से हटाने का प्लानिंग करते हैं। और इसके बाद जिस दिन समर यूएस वापस लौट रहा था उस दिन चंद्र प्रताप समर को एयरपोर्ट ड्रॉप करने के लिए आते हैं और समर को एयरपोर्ट ड्रॉप करने के बाद वो जब वापस लौट रहे थे तभी उनका असैसिनेशन हो जाता है। और दूसरी तरफ एसपी शर्मा नाम के एक ऑफिसर जो कि वीरेंद्र के अंडर काम करते थे वो पृथ्वी को फॉल्स चार्जेस में अरेस्ट कर लेते हैं और समर की भी बहुत लोगों के सामने बेइज्जती करते हैं। और इसके बाद पृथ्वी के ऊपर बहुत सारे झूठे चार्जेस लगाए जाते हैं जिससे कि उसे बेल न मिले। दूसरी तरफ ब्रिज गोपाल और समर अब पूरे अकेले पड़ गए थे और उन्हें समझ में नहीं आ रहा था कि क्या होगा, इसीलिए समर प्लान बनाता है और वो सबसे पहले वीरेंद्र प्रताप से जाकर मिलता है और उसे कहता है कि अगर पृथ्वी को सही सलामत जेल से बाहर आने दिया जाएगा तो समर अपने पूरे परिवार को लेकर यूएस चला जाएगा। और ये बात सुनकर वीरेंद्र और सूरज समर पर यकीन करते हैं और पृथ्वी के ऊपर से सारे चार्जेस हटा दिए जाते हैं और पृथ्वी जेल से बाहर आ जाते हैं। लेकिन इसके बाद ये देखा जाता है कि पृथ्वी और समर इलेक्शन के कैंपेनिंग में जुट जाते हैं और उन लोगों का ये रवैया देखकर वीरेंद्र और सूरज समझ जाते हैं कि समर ने उन लोगों से झूठ कहा था। और इसके बाद वीरेंद्र जाकर अपने पिता भानु प्रताप को इन सब के बारे में बताता है और भानु प्रताप ये समझ जाते हैं कि उनके बेटे को अब कॉर्नर किया जा रहा है, इसीलिए वो पृथ्वी प्रताप को पार्टी से निकाल देते हैं। और इसके बाद पृथ्वी और समर मिलकर जनशक्ति नाम से एक नया पार्टी शुरू करते हैं। लेकिन इस पार्टी को फंडिंग की जरूरत थी और पहले से ही राष्ट्रवादी पार्टी को जो बिजनेसमैन फंडिंग कर रहे थे वो लोग अब जनशक्ति पार्टी के साथ काम करने में इंटरेस्टेड नहीं थे। इसीलिए समर बहुत ही चालाकी से इंदु को मैनिपुलेट करता है और उसे ऐसा यकीन दिलाता है कि वो उसे प्यार करता है। और इसके बाद समर की माँ भारती और ब्रिज गोपाल इंदु और समर की शादी के बारे में इंदु के पिता से बात करने के लिए जाते हैं, जो कि एक बहुत बड़े बिजनेसमैन हैं। और इंदु के पिता भी उन लोगों की शादी के लिए मान जाते हैं, लेकिन उनकी एक शर्त थी कि समर को पार्टी का लीडर बनाया जाएगा, जिससे कि अगर वो इलेक्शन जीतेगा तो समर चीफ मिनिस्टर बन सके। लेकिन समर ऐसा नहीं करना चाहता था। दूसरी तरफ पृथ्वी भी समर को ये कहता है कि वो पृथ्वी से अच्छा पॉलिटिशियन बन सकता है और वो खुशी खुशी अपने भाई को अपनी जगह देने के लिए तैयार था। लेकिन समर पृथ्वी को ही चीफ मिनिस्टर के तौर पर देखना चाहता था और इसीलिए ही इंदु के पापा इंदु की शादी पृथ्वी के साथ तय करते हैं और ये सब कुछ जानकर इंदु बहुत गुस्सा हो जाती है और वो समर को उसकी ज़िंदगी का फैसला लेने के लिए मना करती है और समर इंदु को समझाता है कि इंदु पृथ्वी के साथ खुश रहेगी और इंदु समझ जाती है कि समर उससे बिल्कुल भी प्यार नहीं करता है, बल्कि वो तो उसका इस्तेमाल करने की कोशिश कर रहा था। जो भी हो, इसके बाद ये देखा जाता है कि इंदु और पृथ्वी की शादी हो जाती है और इंदु के पापा अब पृथ्वी के जनशक्ति पार्टी को फंडिंग दे रहे थे और एक तरफ़ पृथ्वी और दूसरी तरफ़ वीरेंद्र अपनी अपनी पार्टियों का इलेक्शन कैंपेन जोरों शोरों से शुरू करते हैं। इसी बीच हम ये देखते हैं कि समर की गर्लफ्रेंड सारा इंडिया आती है और यहाँ पर समर किस सिचुएशन में फंसा हुआ है वो देखती है। दूसरी तरफ़ समर बाबूलाल नाम के एक पुराने पार्टी एसोसिएट को ढूंढ निकालता है और उसे पता चलता है कि वीरेंद्र और सूरज को चंद्र प्रताप को मारने में बाबूलाल ने ही मदद किया है और फिर समर बाबूलाल को एक फॉल्स मर्डर केस में फंसाने का बात करके उसे ब्लैकमेल करता है और बाबूलाल मीडिया के सामने अपने सारे गुनाह कबूल करता है और बाबूलाल समर से ये वादा करता है कि समर आज से जो कुछ भी उसे करने के लिए कहेगा वो समर की हर बात मानेंगे और इसके बाद समर बाबूलाल को मार डालता है और सबको ऐसा लगता है कि बाबूलाल को मारने के पीछे वीरेंद्र प्रताप का हाथ है, जिससे कि उसकी बहुत बदनामी होती है। और दूसरी तरफ़ पृथ्वी एसपी शर्मा को मार डालता है, क्योंकि एसपी शर्मा ने पृथ्वी को अरेस्ट किया था और समर को उसने बहुत बेइज्जत किया था और पृथ्वी ये बात भूला नहीं था और अब एसपी शर्मा को ढूंढ कर निकाल के पृथ्वी उसे मार डालता है अपना बदला पूरा करने के लिए। और दूसरी तरफ़ सारा को ये समझ में आ जाता है कि पृथ्वी और समर पॉलिटिक्स में कितना खतरनाक बन सकते हैं और सारा समर को ये कहती है कि वो प्रेग्नेंट है और वो यहाँ पर नहीं रह सकती है और वो यूएस वापस जाना चाहती है और समर भी इस बात को मान लेता है और वो सारा को ये प्रॉमिस करता है कि एक बार इलेक्शन हो जाए, इसके बाद वो भी यूएस वापस आ जाएगा। दूसरी तरफ़ हम देखते हैं कि सारा और समर को एक साथ देखकर इंदु को ये पूरी तरीके से समझ में आ जाती है कि समर ने उससे कभी प्यार किया ही नहीं था और इसके बाद इंदु पृथ्वी के साथ अपनी शादीशुदा ज़िंदगी में आगे बढ़ती है। दूसरी तरफ़ ये देखा जाता है कि वीरेंद्र और सूरज समर को अपने रास्ते से हटाने का प्लानिंग करते हैं, क्योंकि अगर समर नहीं रहेगा तो पृथ्वी अकेले कुछ भी नहीं कर सकता है और इसीलिए समर को मारने के लिए वो लोग समर के कार में बॉम्ब रख देते हैं। लेकिन अहम मौके पर पृथ्वी को ये रियलाइज़ हो जाता है और वो किसी तरीके से समर को तो बचा लेता है, लेकिन सारा को बचाने के लिए वो जब आगे जाते हैं तभी बॉम्ब ब्लास्ट हो जाता है और सारा और पृथ्वी की वही बड़ी मौत हो जाती है। और अपने बड़े भाई और अपनी गर्लफ्रेंड को ऐसे खोकर समर बिल्कुल टूट जाता है और समर और इंदु दोनों इस दर्दनाक मौके पर भी खुद को संभालते हैं और इसके बाद ब्रिज गोपाल और समर के कहने पर इंदु जनशक्ति पार्टी का नया चेहरा बनती है और अब वो चीफ मिनिस्टर के नया कैंडिडेट बनती है। दूसरी तरफ ब्रिज गोपाल को ये पता था कि सूरज ने ही वो बॉम्ब ब्लास्ट करवाया है, इसीलिए वो सूरज के घर में उसे मारने के लिए जाता है। लेकिन सूरज के माता पिता से ब्रिज गोपाल को ये पता चलता है कि सूरज उनका बेटा नहीं है, बल्कि वो उन लोगों को एक मंदिर में मिला था। और ये बात सुनकर ब्रिज गोपाल को समझ में आ जाता है कि सूरज कोई और नहीं बल्कि उसी की बहन का बेटा है। और फिर ब्रिज गोपाल भारती को जाकर इन सब के बारे में बताते हैं और भारती एक दिन सूरज से मिलने के लिए आती है और वो सूरज को उसकी सारी सच्चाई बताता है। पहले तो सूरज मानने के लिए इनकार करता है, लेकिन इसके बाद भारती सूरज को समझाती है कि वो समर के साथ आकर काम करे और क्योंकि वो बड़ा बेटा है इसीलिए जनशक्ति पार्टी का लीडर वही बनेगा। और भारती के मुंह से ये बात सुनकर सूरज को बहुत ही गुस्सा आता है और वो समझ जाता है कि उससे मिलने के लिए एक माँ नहीं आई है बल्कि एक पॉलिटिशियन आई है, इसीलिए सूरज भारती के सारे प्रपोजल्स को रिजेक्ट कर देता है और वो कहता है कि वो वीरेंद्र को धोखा नहीं दे सकता है। इसके बाद देखा जाता है कि पृथ्वी प्रताप के विधवा होने के लिए जनता के सारे सपोर्ट इंदु के लिए थे और देखते ही देखते इलेक्शन का दिन आता है और वीरेंद्र और समर ये देखते हैं कि इस इलेक्शन को इंदु जीत जाती है और वही अगली चीफ मिनिस्टर बनती है। जो बात सुनकर वीरेंद्र बौखला जाता है और वो तय करते हैं कि वो समर को जान से मार डालेंगे। इसके बाद हम देखते हैं कि समर वीरेंद्र के लिए एक जाल बिछाता है जहाँ पर वो वीरेंद्र और सूरज को एक पुराने गोडाउन में बुलाता है और वहाँ पर जब वीरेंद्र समर को मारने की कोशिश करता है, उल्टा समर ही उस पर अटैक कर देता है और सूरज के पास समर को मारकर वीरेंद्र को बचाने का एक मौका था, लेकिन सूरज समर पर गोली नहीं चला पाता क्योंकि वो उसका छोटा भाई था। और इसके बाद हम देखते हैं कि सूरज समर को वीरेंद्र को हॉस्पिटल लेकर जाने के लिए रिक्वेस्ट करता है और वो कहता है कि एक बार वो वीरेंद्र की जान बचा ले, इसके बाद समर उसे जहाँ पर भी मिलने के लिए बुलाएगा वो आ जाएगा और अगर समर ने उसकी जान ले ली फिर भी वो कुछ भी नहीं करेगा। और समर पहले तो उन लोगों को जाने दे रहा था, लेकिन इसके बाद ब्रिज गोपाल समर को कमजोर पड़ने के लिए मना करते हैं क्योंकि ये लोग जिंदा बच गए तो उन लोगों के लिए फिर से मुसीबत खड़ी करेंगे और समर को अगर ये जंग जीतनी है तो उन पर वार करना ही पड़ेगा। और समर को अपने और सूरज का रिश्ता पता नहीं था, इसीलिए वो सूरज पर गोली चला देता है। और इसके बाद ये देखा जाता है कि सूरज और वीरेंद्र दोनों की ही मौत हो जाती है। और इसके बाद हम ये देखते हैं कि इंदु चीफ मिनिस्टर होने का शपथ लेती है और फाइनली समर का सारा काम खत्म हो गया था और अब वो सारा की माँ को लेकर यूएस वापस लौट रहा था। और इंदु समर को ये कहती है कि वो पृथ्वी के बच्चे की माँ बनने वाली है, जो बात सुनकर समर बहुत ही खुश होता है और वो जल्द ही वापस आने का वादा करके यहाँ से चला जाता है। और इसी के साथ ही ये कहानी यहीं पर ही खत्म हो जाती है।